हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए बना रही हूँ veg biryani और सेवई। ये मैंने लंच बनाया था ईद पे स्पेशल, तो वही मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। ये बिरयानी बहुत ही ज़्यादा इजीली बन जाती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। साथ में आप लोग के साथ शेयर करूँगी सेवइयाँ की रेसिपी। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे 2 कप राइस लिए, उनमें 4 कप पानी डाला और 1 चम्मच नमक डाला, एक तेज़ पत्ता डाला, 4-5 लौंग और काली मिर्चें डाल के इनको बॉईल कर लिया। अब यहाँ पे मैंने 2 बड़े चम्मच तेल लिया, उसमें मैंने कट टुकड़े डाल दिए पनीर के थोड़े से। ये मैंने 200 ग्राम पनीर लिया था, उसको इस तरह से टुकड़ों में काट के एकदम लो आंच पे इसको फ्राई कर लेना है। तब तक फ्राई करना है जब तक ये इनका जो कलर है हल्का सा चेंज ना हो जाए। अब इनको निकाल लेना है, इनका जो कलर है वो चेंज हो चुका है, बस इतना ही चाहिए। अब उसी तेल में मैंने 2 कटे हुए प्याज डाल दिए। प्याज को आपको तब तक भूनना है जब तक वो एकदम ब्राउन ना हो जाए, तब तक आपको इनको भूनते ही रहना है। प्याज का जो कलर है वो चेंज हो चुका है। इसमें से जो हाफ़ अनियंस है वो मैंने निकाल लिए एक अलग प्लेट में, उनको अलग से यूज़ करेंगे बाद में। अब यहाँ पे मैंने ज़ीरा डाल दिया है और एक छोटा चम्मच मैंने इसमें कसूरी मेथी डाल दी है, एक छोटा चम्मच हल्दी डाली है, हल्दी बहुत ही कम डालनी है इसमें। और एक बड़ा चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है और एक चम्मच मैंने इसमें बिरयानी मसाला डाल दिया है और एक चम्मच नमक डाला है, क्योंकि नमक जो है चावल में भी डाला है तो आप हिसाब से डालें, जितना आप जिस तरह से आप खाते हैं उसी हिसाब से आप नमक डालें। इसमें मसाले को अच्छे से भून लेना है। अब इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। पेस्ट को आपको लास्ट में ही डालना है। अब इसको भी अच्छे से भून लेना है। अब यहाँ पे मैंने 2 कटे हुए आलू डाल दिए हैं और थोड़ी सी इसमें मैंने आधा कप से भी कम इसमें कटी हुई फलियाँ डाल दी हैं। और अब इसमें मैंने 2 कटी हुई गाजर डाल दी है और एक कटी हुई शिमला मिर्च डाल दी है। आधा कप इसमें मैंने मटर डाल दिए हैं। इनको भी आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है।
अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बिरयानी बना रहे हैं तो आप सब्जियों की जो क्वांटिटी है वो भी बढ़ा सकते हैं। अब ये अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब इसमें मैंने आधा कप पानी डाल दिया। पानी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। पानी डालना ज़रूरी है, एक तो सब्ज़ियाँ गल जाएंगी और दूसरा जलेंगी नहीं, नहीं तो हम ऐसे पकाएंगे तो वो नीचे से जल जाएंगी। अब 10 मिनट के लिए इनको ढक के पका लेना है। 10 मिनट बाद चेक करके देखेंगे कि सब्ज़ी बन चुकी है कि नहीं। देखिए सब्ज़ी ने जो तेल है वो पूरी तरह से इस तरह से छोड़ दिया है। ये पूरी तरह से नहीं बनी है, थोड़ी सी अभी बाकी है। अब इसमें मैंने दो बड़े दो चम्मच इसमें काजू डाल दिए हैं, दो कटे हुए टमाटर डाल दिए हैं और तीन इसमें मैंने हरी मिर्चें डाल दी हैं। हरी मिर्चों में मैंने कट लगा दिया था, फिर इसमें डाल दिया है। इनको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। बिरयानी में थोड़ी खड़ी खड़ी सब्जियां जो हैं वो ज़्यादा अच्छी लगती हैं। अब इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच मलाई डाल दी है। मलाई को भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें मैंने जो पनीर रखा था फ्राई करके वो डाल दिया है। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। ध्यान रहे आपको इसको लो आंच पे ही इस तरह से मिक्स करते रहना है। अब इसमें से आधी सब्ज़ी जो है वो मैं एक प्लेट में निकाल लूँगी अलग से, क्योंकि हमें लेयर बनानी है। लेयर्स क्योंकि हमें लेयर्स बनानी है इसलिए बाद में यूज़ करूँगी। फर्स्ट लेयर है वो सब्ज़ी की होगी, सेकंड उसके ऊपर चावल की लेयर लगा देनी है। अच्छे से उसको पूरी तरह से जो सब्ज़ी है वो कवर हो जानी चाहिए। आप बिरयानी जो है वो हमेशा इस तरह से ही बनाएं, क्योंकि उसका जो टेस्ट है वो सही इस तरह से आता है। अगर आप डायरेक्ट चावल मिक्स करके उसको देंगे तो वो वैसा टेस्ट बिल्कुल भी नहीं आएगा। अब इसके ऊपर जो मैंने अनियन निकाल दिए थे आधे, तो वो डाल दिए हैं। अब इसके ऊपर कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। आप चाहे तो पुदीना भी डाल सकते हैं। और जो सब्ज़ी मैंने निकाल के रखी थी, अब जो तीसरी लेयर है वो उसकी लगा दूँगी। इसको अच्छे से फैला दें पूरे चावलों के ऊपर। अब जो लास्ट लेयर है वो चावल की लगेगी। सारे चावल जो है वो अच्छे से इसके ऊपर फैला दें। आप कभी भी फर्स्ट लेयर जो है वो चावल की ना लगाएं, क्योंकि वो पूरे के पूरे नीचे जो है वो जल जाएंगे। पूरी सब्ज़ी जो है वो कवर हो जानी चाहिए। इस तरह से आपको फैला देना है।
अब ये हो चुकी है। अब इसके ऊपर फिर से जो अनियन फ्राई करके रखे हुए थे वो डाल दिए हैं और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल दिया है। अब इसके ऊपर मैंने दो तीन ड्रॉप्स ऑरेंज कलर के डाल दिए थे। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। आप इसको ढक के 10 मिनट के लिए लो आंच पे पकने देना है। 10 मिनट हो चुके हैं। ये बिरयानी जो है वो बन के रेडी है। ये देखिए, इसको हल्के हल्के हाथ से ही आप इस तरह से मिक्स करें। इस स्टेज पे आप इसमें नींबू भी मिक्स कर सकते हैं तो और भी ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। अब इसे सर्व कर लेंगे। अब मैं बना रही हूँ सेवैयाँ। इसके लिए मैंने आधा लीटर दूध को बॉईल कर लिया था। अब इसमें मैंने सेवैयाँ डाल दी। ये मैंने रोस्टेड वाली सेवैयाँ यूज़ की हैं, इसे इनको डायरेक्ट डाल दिया है। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इनको भी फिर से बॉईल करना है। अब इसमें मैंने एक बड़ा चम्मच चिरौंजी डाल दी है। इसमें थोड़े से काजू डाल दिए, इनको भी अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें मैंने बादाम का पाउडर डाल दिया। मैंने बादाम को पाउडर बना के रखा हुआ था, वो डाल दिया है। अब इसमें मैंने दो बड़े चम्मच मिल्क मेड डाल दिया और आधा कप इसमें मैंने ब्राउन शुगर डाल दिया है। आप सादी चीनी जो रहती है वो भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें ब्राउन शुगर डाल रही हूँ क्योंकि इसका जो कलर है वो भी बहुत अच्छा हो जाता है और हमारी सेहत के लिए भी अच्छा रहता है। इनको थोड़ा सा बॉईल कर लेना है और ये सेवैयाँ जो हैं वो बन के रेडी हो चुकी हैं। ये हमारी सेवैयाँ और बिरयानी दोनों बन के रेडी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। Thank you so much.